सो स्टूडेंट्स, फाइनली हमारी कक्षा 10वीं और 12वीं के एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं और आज इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से हमें अपनी कक्षा 10वीं और 12वीं के एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना है। जी स्टूडेंट्स, इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाकर आपको बताया था कि 25 जनवरी तक आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे। ये खुद बोर्ड ने ऑफिशियल नोटिस जारी करके आपको ये सूचना दी थी और फाइनली आपके एडमिट कार्ड है उनको जारी कर दिया गया है। और आज इस वीडियो के अंदर हम समझने वाले हैं कि किस तरीके से आपको अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद आपको अपने एडमिट कार्ड में करेक्शन करा लेना है। अगर आपके एडमिट कार्ड में कोई मिस्टेक होती है तो 31 जनवरी तक आप अपने एडमिट कार्ड में करेक्शन करा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने का तरीका। तो देखिए स्टूडेंट, आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले एमपी ऑनलाइन मतलब कि यहाँ पर ये M P B S C dot M P online dot G O V dot in website को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप देख लीजिए, इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, वहाँ जाकर आप डायरेक्टली इस साइट पर विजिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, ये M P B S C dot M P online dot G O V dot N I की साइट है, तो इसको आपको ओपन कर लेना है। ठीक है, ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस नजर आएगा। इसके बाद देखिए आपको ड्रैग करते हुए नीचे आ जाना है और नीचे आप यहाँ पर देखिए, आपको यहाँ पर दिखेगा एग्जामिनेशन एनरोल फॉर्म्स। तो सिंपली आपको करना क्या है, इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करेंगे, अब थोड़ा सा ड्रैग करते हुए नीचे आएंगे तो नीचे आएंगे तो अब यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा print main exam admit card 25 जनवरी 2022 31 मार्च 2022। तो स्टार्टिंग डेट यहाँ पे 25 जनवरी 2022 है और एंड डेट इकतीस मार्च इकतीस मार्च 2022 यहाँ पर बताई गई है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, ये 25 जनवरी को ही मतलब कि कल लेट नाइट जारी कर दिया गया था और यहाँ से आज हम इसको देखेंगे किस तरीके से हमें इसको प्रिंट करना है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख लीजिए मेन एग्जाम एडमिट कार्ड 2022 का ही है, ये करंट है। तो ये मैं आपको जो न्यूज़ बता रहा हूँ ये लेटेस्ट है। तो print main exam admit card, ठीक है, सिंपली आपको करना क्या है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस नजर आएगा। अब यहाँ पर आपको आ जाना है। अब यहाँ पर इसको ज़रा ध्यान से समझ लीजिए, मुख्य परीक्षा प्रवेश पत्र 2022 लिखा हुआ है, आवेदन क्रमांक और रोल नंबर लिखा हुआ है और नीचे कैप्चा। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये मुख्य मतलब आवेदन क्रमांक, तो आपका जो एप्लीकेशन नंबर है ये एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पे डालना है और नीचे जो कैप्चा में टू प्लस सिक्स मतलब एट होगा, तो यहाँ पर आंसर में आपको एट डालना है और सबमिट पे क्लिक करना है। अब आपको आपका रोल नंबर तो मिला नहीं होगा, आपको अपना आवेदन क्रमांक मतलब कि एप्लीकेशन नंबर कहाँ मिलेगा। तो स्टूडेंट देखिए, यहाँ से आपने फॉर्म फिल करा था, वहाँ से आपका एप्लीकेशन नंबर आपको दे दिया जाएगा। आपने अगर आप रेगुलर स्टूडेंट्स हैं तो आपके स्कूल वालों के पास आपका आवेदन क्रमांक होगा, यहाँ से आपने फॉर्म भरा था, वहाँ से आपके स्कूल से कॉन्टेक्ट कर लीजिए, एप्लीकेशन नंबर डालकर आपके स्कूल वाले आपको एडमिट कार्ड निकाल कर दे देंगे। अगर आपने प्राइवेट फॉर्म कहीं से भी डाला था तो यहाँ से आपने प्राइवेट फॉर्म डाला था तो वहाँ जाकर आप कॉन्टेक्ट कर लीजिए, वहाँ से आपको आपका एप्लीकेशन नंबर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। उस एप्लीकेशन के नंबर उस एप्लीकेशन नंबर के माध्यम से आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर कंपलसरी है, तो एप्लीकेशन नंबर आपको आपके स्कूल की तरफ से प्रोवाइड करा दिया जाएगा, या फिर आप स्कूल से कांटेक्ट करेंगे तो आपके स्कूल वाले आपके एडमिट कार्ड को डाउनलोड करके आपको दे देंगे। और आप चेक कर लीजिएगा कि उसमें कहीं कोई मिस्टेक तो नहीं है, सारी चीज़ें एज it है, सारी चीज़ें सही है जो आपने फॉर्म भरते टाइम जानकारी दी थी।
ठीक है, तो इस तरीके से आपको अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, तो ये मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया है। तो आप यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, उसके बाद कैप्चा आप यहाँ पे फिल करेंगे तो आपका एडमिट कार्ड आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। तो आप उसको डाउनलोड कर लीजिएगा सबमिट पे आपको क्लिक करने के बाद। अब इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दीजिए है, आप डायरेक्टली जाकर उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप इसके वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे, वहाँ जाकर आप ये प्रोसेस कर सकते हैं। ठीक है, और याद रखिएगा इकतीस जनवरी से पहले पहले आपको अपने एडमिट कार्ड में करेक्शन करा लेना है ऑनलाइन, अगर आपके एडमिट कार्ड में कोई मिस्टेक होती है। तो अब ये न्यूज़ जो है वो अपने सारे दोस्तों को बता दीजिए, सबसे ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। जैसे भी न्यू अपडेट आता है उसकी जानकारी सबसे पहले आपको हमारे चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो देखते रहिए, सीखते रहिए। Thanks for watching.